मैं आदर्णे मुक्रमंत्री नतीश कमाजी से विनम प्रता से बोलना चाहूंगा कि उनकी जो भी 15 साल में उपलब्दियां रही हैं किसी एक उपलब्दी पे जब कहीं हम उनको चुनौती देते हैं उस उपलब्दी पे हमसे कहीं भी डिबेट करता है जो भी 15 साल में उनकी उपलब्दी रही है हम इसके लिए तैयार है और हमको लगता है कि एक नई परंपरा भी शुरू करनी चाहिए कि बिहार जो है लोक्तंत्र की जन्री रही है वह शाली का गौरफ साली इतिहास बिहार का रहा है तो मुख्यमंत्री जी से हम कहना चाहते कि क्यों ना चीफ मिनिस्टर कंडिडेट को लेकर करके जो डिबेट होने चाहिए वह भी शुरूआत होनी चाहिए और हम इसके लिए बिनम्रता से मुख्यमंत्री जी से आग्रा करेंगे कि हमारे चुनौती को जो है वह उस्वार के परती और हम लोग बड़े कंफटबली मेजॉरिटी के साथ सब्सकार बनाने जा रहे हैं लोगों पर उत्सा है और बड़ी संख्या में लोग जो है सभाओं में आम सभाओं में लोग आ रहे हैं लेकिन तुसी तरफ अगर बात कि जाए तो लोगों बहुत बु तो नितीश कुमार आपको की जबसाब बूद कर रहा है दोसरी और पीजेती उने बोल रही है देखे चिराक पासवान जी के साथ नितीश कुमार जी ने अच्छा नहीं किया आज जब सबसे ज़्यादा जरूरत चिराक पासवान जी को इस समय उनके पता की होनी चाहिए थी आज हमारे बीच रामिलास पासवान जी नहीं है जिसका हम लोगों को दुख है लेकिन जिस प्रकार का वैवहा नितीश कुमार जी का रहा चिराक पासवान जी के पती उनके साथ ना इंसाफी की गई जिन मोजी ने का कि किसानों के लिए हमने बहुत कुछ किया है एक है जम कुछा के मिस्टाम कर रुख इंगे तो भिहार में ब्रिकाह उत्पादन करेंगे जिससे बिटबी करें जो है वह कम हो निकुत보ため झाल झाल